नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी मित्रों का एक बार फिर से हमारे इस पावरफुल मोटिवेशन यूटूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको हिंदू सास्त्रों के अनुसर बताएंगे के रात के तीन वजे उठने का क्या है सच जी हाँ दोस्तों, जिस वैक्त की नीद रात के तीन वजे खुल जाती है तो उसके पीछे की सच्चाई जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे दोस्तों रात के तीन बजे क्यों अचानक खुल जाती है आँख क्या है इसके पीछे का काराड़ क्या या किसी बात का संकेत है या फिर सिलीपिंग डिसंडर की समस्या ये कुछ ऐसे सबाल हैं जिनका जवाब पाने के लिए लोग मानसिक रूप से भटकते हुए नजराते हैं कई लोग मानते हैं कि रातरी तीन बजे का समय सैतान का होता है इस दवरान सैतानी सक्तियों का परभाव अधिक होता है हालाकि इसके पीछे दिया जाने बला तर्क इस पस्ट नहीं है निंद्रा और अनिंद्रा को लेकर लोगों की अलग-अलग आदते होती है कुछ लोगों को रात में जल्दी नीद आ जाती है तो कुछ लोगों को देर रात तक नीद ही नहीं आती है इसके अलाबा कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी नीद रात में बक्त बेबाक्त अचानक खुल जाती है अक्सर गहरी नीद के बावजूद हम रात के तीन बजे से पांच बजे की बीच अचानक ही उठ जाते हैं कई बार तो ऐसा होता है बिना आलान के हम ठीक एक ही समय पर हर रात उठते हैं आईसी बातों पर हमें अबज से ही ध्यान देना चाहिए क्योंकि मनुस्य के आसपास कई तरह की अधरस सक्तियां बिद्वान रहती हैं जिन से बह अंजान होता है रात में अचानक आख खुलना अनिंद्रा आद की समस्या हो सकती है लेकिन इस दोरण कई बार हमारा सरीर हमें कुछ ऐसे संकेत देता है जिस से हमें एक अध्यात्मिक सक्ति का आभास होता है आईए जानते हैं रात्री में ये देवियस सक्तियां कि इस परकार से हमें संकेत करती हैं दोस्तों जब रात एक बजे से तीन बजे के बीच अचानक खुलें आँख, रातरी एक से तीन बजे के बीच आँख खुलना ब्यक्त के गुसे की और संकेत करता है, हलाकि यह हमारी अल्पकालिक भावना होती है, और बादमी, पुनह हम सावान इस्तित में आजाते हैं, भैर यदि रातरी में इस तरह की परिस्तितियों से जूज रहे हैं, तो इससे आपका लीबर प्रभावित हो सकता है, ऐसी समस्या से निपटने के लिए आप सोने से पहले कुछ जरूरी उपाय करें, सोने से पहले अपने हाथ पर धोलें, उसके बाद मन में सुबिचाल लाते अईसा नियमित करने से आपको सकारात्मक प्रणाम मिलेंगे, दोस्तों जब रातरी के तीन बजे से पांच बजे के बीच जागते हैं आप, जिस ब्यक्ति की आँख रातरी तीन बजे से पांच बजे के बीच में खुल जाती है, तो आप खुद को अध्यात्मिक सक्षिसे जुड़ा पाते हैं, आपकी आत्मा को दैबिये उर्जा का आभास होता है, और एक असामान, परिवर्तन देखने को मिलते हैं, कुछ लोगों का ऐसा मनना है, इस दवरान, उठने से कुंडलीनी जागरत होती है, जो लोग रातरी तीन बजे से पांच बजे के बीच उठते है, कि ऐसे लोगों को बहुत जल्दी सफलता प्राप्त हो जाती है, क्योंकि दोस्तों, हमारे हिंदू सात्रों के अनुसार माना जाता है, कि इस समय उठने बाले लोगों के ऊपर सोएं, इस वर की किरपा होती है, इसलिए बो रातरी तीन बजे के बीच में उठते हैं, तो वीडियो को लाइक कमेंट सेर करना बिल्कुल भी मत भूलना, तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे, कि से सही ग्यान बर्धक और नालेजबल वीडियोस के साथ, तब तक के लिए जैहीन जैभारत!